नंबर सात 1833 ईस्वी का चार्टर एक्ट। 1833 ईस्वी के चार्टर अधिनियम के समय मैकाले नियंत्रण बोर्ड का सचिव और जेम्स मिल, जो कि एक ख्याति प्राप्त इतिहासकार एवं बेथम का शिष्य था, इंडिया हाउस में एक ऊँचे पद पर विराजमान था, इसलिए इन दोनों ही व्यक्तियों का 1833 ईस्वी के चार्टर अधिनियम पर स्पष्ट प्रभाव दिखाई देता है। इस अधिनियम की प्रमुख बातें निम्नलिखित थीं। नंबर एक, कंपनी का अधिकार 20 वर्षों के लिए पुनः बढ़ा दिया गया। नंबर दो, बंगाल के गवर्नर जनरल को अब भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया और सपरिषद गवर्नर जनरल को कंपनी के सैनिक तथा असैनिक कार्य का नियंत्रण, निरीक्षण तथा निर्देशन सौंपा गया। इस प्रकार भारत के प्रशासन का केंद्रीयकरण कर दिया गया। नंबर तीन, भारतीय कानून को संचित व संहिताबद्ध करने तथा सुधारने की भावना से एक विधि आयोग की नियुक्ति की गई। नंबर चार, कानून बनाने की शक्ति का भी केंद्रीयकरण कर दिया गया। अब गवर्नर जनरल और उसकी कार्यकारिणी को भारत के लिए कानून बनाने का अधिकार दिया गया और मद्रास तथा बंबई की परिषदों की कानून बनाने की शक्ति समाप्त कर दी गई। नंबर पाँच, कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार चाय तथा चीन से भी पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। नंबर छह, 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट के तहत भारत सरकार को दासों की अवस्था सुधारने और अंततः दासता समाप्त करने की आज्ञा दी गई। नंबर सात, इस अधिनियम की सबसे महत्वपूर्ण धारा सत्तासी थी, जिसके द्वारा जाति, वर्ण के आधार पर सरकारी चयन में भेदभाव समाप्त कर दिया गया। नंबर आठ, इस अधिनियम द्वारा विधान बनाने के लिए गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में एक अतिरिक्त कानूनी सदस्य को चौथे सदस्य के रूप में सम्मिलित किया गया। उसे केवल परिषदों की बैठकों में भाग लेने का अधिकार था, परंतु मत देने का अधिकार नहीं था।